सेकंड सेमेस्टर कैंडिडेट के लिए स्पेशली ये क्लास है और अगर आप Basic maths सीखने के इच्छुक हैं, आपको ये तकलीफ है, दर्द है इस बात का कि math आपको नहीं आती और कहाँ से सीखे, कहाँ से शुरू करें। अब बाबू ने टाइम दिया है सिर्फ छः महीने का, इतने में कुछ करना है तो कर लो, नहीं घरे आओ वहीं चराओ, तो फिर ऐसी कंडीशन में अब math बड़ी मुसीबत बन रही ना। तो आप एक महीना math सीख सकते हैं PVRstudy ऐप में, एक बार ट्राई करें और बाकी डेमो के लिए बने रहे हमारे साथ अगले तीस मिनट, मतलब पाँच छंग तीस। चलिए आज क्या पढ़ेंगे, लक्ष्य बैच का 14 नंबर क्लास होगा। आप सभी को पता है, ये थंबनेल आपने देखा होगा, शकल भी देखा होगा, ये है ना। क्या नाम है बैच का? लक्ष्य बैच। याद रखना ये सेकेंड सेमेस्टर का बैच का नाम है, इसे याद रखना। कुछ लोग दांत निकाल रहे हैं बैठ के, पढ़ना लिखना तो है नहीं। चलिए देखिए, आज पढ़ेंगे रैखिक समीकरण का अनुप्रयोग, यानी लीनियर इक्वेशन जो होता है उसका सलूशन कैसे करते हैं, उसकी पहचान कैसे करते हैं। ये तो आप पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं। इस क्लास में आप देखेंगे कि लीनियर इक्वेशन को स्टोरी में बना करके कैसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पे देखिए लिखा गया है, रैखिक समीकरण का प्रयोग कुछ सरल व्यवहारिक समस्याओं को हल करने के लिए करते हैं। ऐसा करने के लिए इनमें प्रयुक्त राशि को चर यानी वेरिएबल्स के रूप में माना जाता है और इन्हीं अज्ञात चर पदों का मान ज्ञात किया जाता है। ठीक है, कट रहा है क्या साइड में? चलें आगे, आइए। ठीक है, बढ़िया है। सभी एक बार यस बोल दें कमेंट करके कि आप आ गए हो, सब बढ़िया है, तो फिर हम आगे बढ़ें। मुझे ये बताओ आप लोग, दिख रहा है ये, क्या ये लीनियर इक्वेशन है, हाँ या नहीं? बताओ बताओ, क्या ये लीनियर इक्वेशन है? हम्म, अलका सिंह कमेंट आ रहा है, मीनाक्षी जी आपका भी कमेंट आ रहा है, प्रदीप हाँ कमेंट आ रहा है, बिट्टू पासवान, रागिनी प्रजापति, बहुत से कैंडिडेट हैं, सभी के कमेंट्स मुझे दिख रहे हैं। अच्छा है वो लीनियर इक्वेशन है, अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है। और देखो थोड़ा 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 देखो, अगर मैं इसमें एक ठी दो एक्स जोड़ दिया तो क्या अभी ये लीनियर इक्वेशन है? बताइए। ये चेंज करने के बाद जिनको लग रहा है कि लीनियर इक्वेशन है वो सिर्फ वाई लिखेंगे कमेंट में, जिससे अंतर में मतलब आंसर में अंतर समझ में आए। बता भैया, हम्म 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 प्रिया विश्वकर्मा, रुखसार, अनुराधा, वेरी गुड।
आजकल इंडिया में।
आइए आइए जनाब देखते हैं, आइए। ठीक है, ये अब भी लीनियर इक्वेशन है, अब भी है, लेकिन अब इसको क्या हम कुछ और भी कर सकते हैं? हाँ, मेरा कलम मेरा बोर्ड में जो मर्जी वो करूं, तुम बस देखते रहो ऐसे। चलो, अगर मैंने इसमें एक और बदलाव कर दिया, आप देखो देखो मगर प्यार से, मगर बोर्ड को देखो, मेरे को नहीं। अब बताओ क्या अब भी लीनियर इक्वेशन है? अगर है तो बोलो, अगर है तो बोलो सभी डबल ए, और नहीं है तो बोलो एन ए। चलो बताओ, अगर है तो डबल ए, ये कोड है, और अगर लीनियर इक्वेशन नहीं है तो एन ए। देखिए मोटी मोटी बात मैं घुमाने की जगह सीधा सीधा पॉइंट पे आऊं तो ये अब लीनियर इक्वेशन नहीं है क्योंकि इसकी मैक्सिमम पावर दो हो चुकी है। ठीक है, बात खत्म। चलिए, ये तो मैंने थोड़ा सा रिपीट करवा दिया पिछली कहानी, यही ये एग्जाम्पल है जो आज के क्वेश्चन का तरीका है, ऐसे ही है कि थोड़ा थोड़ा और आगे थोड़ा थोड़ा पढ़ लो, और क्या आगे और क्या लग रहा तुम्हें। चलो देखो, ठीक है, आइए। कह रहा कि एक संख्या को उसके दो तिहाई में जोड़ने पर, ये हमारा कैमरा कौन उल्टा पुल्टा कह देते भाई, बोर्ड उधर दिख रहा है, अब सही है। पहले बताओ आप लोग तिहाई वहाई जानते हो? तिहाई चौथाई जानते हो कि नहीं? अच्छा जानते हो तो चलो बताओ, पहले इसको बताओ, उसको बाद में देखना। ये बताओ भाई साहब कि संख्या साठ का एक तिहाई कितना होगा, कमेंट करो। इसको बता लिए ना तो जान लो कि DELED में आप पंद्रह नंबर फिक्स है आपका। बताइए जल्दी जी, बताइए। सौम्या, दिव्या, बताओ। लेसू आई हो आप भी कि नहीं? आपकी बड़ी कंफ्यूजन थी ना कल। हम्म हम्म रेसू यादव फुल नाम। चलिए ठीक है, आई हो तो फिर ध्यान से देखना, नहीं तो रिपीट नहीं करेंगे हम।
बहुत अच्छा। देखिए भाई, तिहाई का मतलब क्या होता है कि साठ है, इसका एक तिहाई मतलब एक बटा तीन, यानी ये ट्वेंटी आएगा इसका आंसर। कितना आएगा? ट्वेंटी। ठीक है, डन। अच्छा, अगर इसका एक चौथाई बोलें तो कितना होगा? एक चौथाई, एक चौथाई मतलब एक बटा चार। ठीक है, एक दुहाई, एक दुहाई नहीं बोलते, आधा बोलते हैं उसे, हाफ। ठीक है, ऐसे ऐसे होता है। तो सभी समझ गए मेन पॉइंट की बात। चलो आगे बढ़ते हैं। देखो भैया, math में मानना बहुत बड़ी बात है। अगर आप मान नहीं सकते हो, कल्पना नहीं कर सकते, इमेजिन नहीं कर सकते, तो आप math नहीं पढ़ सकते हो। math में बहुत कुछ माना जाता है। यहाँ कुंवारे टीचर अपने आप को विवाहित मान के जिंदगी बिता देते हैं। math के बारे में बात कर रहे हैं, समझ रहे हो, इतना मान लेते हैं, तो आपको मानना पड़ेगा यहाँ पे। देखो कैसे कह रहा है, एक संख्या को उसके दो तिहाई में जोड़ने पर पैंतीस प्राप्त होता है। तो यहाँ पर हम मानेंगे कि वो संख्या कुछ है, क्योंकि यहाँ दिख नहीं रही कहीं। कह रहा है एक संख्या, एक संख्या क्या, कुछ नहीं पता। चलो लिखो, माना संख्या बराबर यक्स। संख्या के क्या मान लिया भैया? एक्स। क्या मान लिया? यक्स। आगे चलो बढ़ो, आप बताइए आगे क्या करेंगे। अनवी शर्मा, हम्म, कमेंट आ रहा है। आप क्या कह रहे हैं आगे? एक संख्या को उसके दो तिहाई में जोड़ने पर, अब संख्या का दो तिहाई तो मिले आपको, लिखो संख्या का दो तिहाई, दो तिहाई जानता है भैया क्या होगा? यक्स का दो तिहाई मतलब दो बटा तीन, यानी इसका दो तिहाई होगा दो यक्स बटा तीन। प्रश्नानुसार अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन क्या कहता है कि एक संख्या को उसके दो तिहाई में जोड़ने पर पैंतीस प्राप्त होता है। लिख लो यहां पर प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, एक संख्या को यानी यक्स को उसके दो तिहाई में जोड़ने पर यानी टू एक्स अपान थ्री में जोड़ने पर पैंतीस प्राप्त होता है। संख्या ज्ञात कीजिए। हमें यहां से यक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, बस यही कहानी है पूरा। कितने लोग कर लोगे कमेंट में जल्दी हाथ उठाओ। चलो भाई रेडी, यस।
देखिए एक चीज बता दें, इस रक्षाबंधन पर आपके लिए एक नई बैच आ रही BASIC MATHS का, जिसका नाम है उदय बैच। इसमें लड़कियों के लिए स्पेशल ऑफर है, पूरा 90 मतलब नाइन जीरो नाइन्टी बोलते हैं ना, नब्बे परसेंट तक का ऑफर, सिर्फ तीन सौ रुपए में पूरे साल भर के लिए पूरा BASIC MATHS कंप्लीट, ओनली थ्री हंड्रेड में। तो अगर आप भी इच्छुक हैं तो नंबर पे संपर्क करना, इस बात को बताना कि हाँ ये मैंने क्लास में सुना था। ऐसा मौका दोबारा नहीं मिलने वाला है, ये दो साल में पहली बार ऐसा मौका आया है। आइए अब हल करते हैं, ठीक है, समझना। चलें, ये दिख रहा है ना, अब इनको हल करेंगे। चल भैया, क्रॉस मल्टीपल कर लोगे ऐसे तो थ्री एक्स प्लस इनका वन में इस पर करोगे तो टू एक्स, ये थ्री बराबर पैंतीस। एक बात याद रखना, ये BASIC MATHS में है, सब पढ़ाया हूं, अगर नहीं आता तो बेसिक सीखो पहले। अब इनका क्रॉस मल्टीपल करोगे ना, तिरछा गुणा, हम्म, पांच एक्स बटा तीन हो जाएगा। आओ देखो यहां हल कर लेते हैं, तो ये दिख रहा है, हम्म, पांच एक्स बटा तीन बराबर ये पैंतीस बटा एक। क्रॉस मल्टीपल करोगे तो five x three into thirty five, x equal ये यक्स बराबर ट्वेंटी वन, यानी वो संख्या क्या हो गई, इक्कीस। लिख लो फट से, छाप लो भैया, पहले उधर हल हुआ फिर इधर आया है। ठाकुर ऋषि समझ में आ रहा है? अनवी शर्मा कुछ आ रहा थोड़ा बहुत? सौम्या नुपुर किसी को समझ में आ रहा है कि बस ऐसे चल ही रहा है? चल भैया ठीक है, डन, खत्म कर लोगे पक्का आप? चलिए ठीक है। अगर इसमें हम थोड़ा सा बदलाव कर देते तो फिर क्या होता? हम्म, थोड़ा सा बदलाव जरा देखो मगर प्यार से। अगर दो तिहाई की जगह पर हम एक तिहाई कर दें तो क्या होगा? एक तिहाई कर देंगे दशमलव में आ जाएगा ना। चलो अगला क्वेश्चन देखो, जाने दो, छोड़ो। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये बहुत जरूरी है आपके लिए, इसको बाद में समझना पढ़ना। आइए अगले सवाल की तरफ आगे बढ़िए।
इसका आंसर कितने लोग कर लेंगे? ऑप्शन दे दूं, देखो ऑप्शन देखो। पहला ऑप्शन है दस व बीस, दूसरा है पंद्रह व चालीस, तीसरा है पंद्रह पैतालीस, चौथा है नौ नौ दी, जिनमें से कोई नहीं। बताओ, दोनों संख्याएं हैं। आइए आपका इंतजार है भैया, आओ चलो। कह रहा कि दो संख्याओं का योग उनके अंतर का दो गुना है। लिखिए माना संख्याएं, यहां पर दो संख्या के बारे में बोल रहा है, ध्यान रखना। काका बोल रहा है यदि एक संख्या के एक तिहाई पांच है, भैया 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 यहां भी तिहाई वहाई लग रही है, तो पहले इसमें संख्या निकालो फिर संख्या का तिहाई निकालो। लिखो माना संख्या बराबर यक्स, संख्या का एक तिहाई बराबर एक बटा तीन एक्स। ठीक है, आगे क्या कह रहा है, दिए गए प्रतिबंध के अनुसार कह रहा है कि दो संख्याओं का योग उनके अंतर का दो गुना है। यदि एक संख्या का एक तिहाई पांच है, अच्छा एक संख्या का जो एक तिहाई है वो पांच के बराबर है। लिखो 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 लिखो, प्रश्नानुसार लिख सकते हो। प्रश्नानुसार संख्या का जो एक तिहाई है वो पांच के बराबर है, ऐसे तो कुछ है का भैया, यही से है। तो यहाँ से क्या आएगा, यहाँ से आपको x का मान मिल जाएगा। कर लो क्रॉस मल्टीपल, x बराबर तीन गुणा पांच, यानी x का मान कितना आ जाएगा वो पंद्रह। ठीक है, लिखो इसको फटाफट, अभी इसमें और कहानी है, लोचा है लंबा अभी, चलो इतना लिखो फट से। अब इसमें दूसरी संख्या मानोगे, पहली संख्या तो हो गई, ये दोनों अलग अलग दिशा में जा रही है, इसमें कंडीशन है इसे है, ऐसे हल करोगे परीक्षा में दो दो नंबर में आएगा। इतना समझ में आया सभी बोलो हाँ, पहले देख लें कमेंट फिर आगे बढ़े। चलो बोर्ड पूरा दिख रहा है ना, छुप तो नहीं रहा है ना?
दिव्यांशु, अंकित राजपूत, प्रियंका, हम्म कमेंट आ रहा है, पंकज, रेसू, मोहित, आ रहा है थोड़ा बहुत, बस ऐसे चल रहा है, सोने में ही बीत जा रही जिंदगी। हम्म चल भैया ठीक है, अब लिखिए अगले पेज पे लिखिए। इतना हो गया पहला कंडीशन खत्म। क्वेश्चन फिर से देख लीजिए, बार बार देखिए, हजार बार देखिए, देखने की चीज है, देखते रहिए। कह रहा है कि दो संख्याओं का योग उनके अंतर का दो गुना है। यदि एक संख्या का एक तिहाई पांच है तो संख्याएं ज्ञात कीजिए। ये कंडीशन, इतनी कंडीशन हो चुकी है, ये कंडीशन हल हो चुकी है। अब ये करेंगे, दो संख्याओं का योग उनके अंतर का दो गुना है, ये कंडीशन ऊपर वाला, अब हम इसको अप्लाई करेंगे। लिखिए माना दूसरी संख्या बराबर, आ, इसको कहाँ लिखें यार, इधर जगह नहीं है, इसको यहीं छोटा कर देते हैं, ठीक है, बाद में देखा जाएगा। क्वेश्चन छोटा कर लो। माना दूसरी संख्या बराबर, अब तो ऑप्शन बता ही सकते हो तुम लोग, देख देख, यहां करूं क्या, पहले यहां करो, दिख रहा है ना, ठीक है। माना दूसरी संख्या बराबर y, पहला तो x माना था आपने, दिख रहा है, चलो लिखिए यहाँ पे, माना दूसरी संख्या बराबर y। अब कंडीशन में क्या कह रहा है कि दो संख्याओं का योग उनके अंतर का दो गुना है। देखो भैया पहली संख्या पंद्रह मिल गई है, ठीक है, तो दो संख्याओं का योग, योग में क्या करोगे, दूसरी संख्या माना ना यहाँ पर, दूसरी संख्या y, तो भैया दूसरी y पहली पंद्रह, तो y धन पंद्रह हो जाएगा कि नहीं, बोलो। दो संख्याओं का योग कर रहा कंडीशन में ना, उनके अंतर का दो गुना है। तो चचा दो संख्याओं में पहली संख्या पंद्रह मिल चुकी है, दूसर की हमने y माना है, तो इनका योग कर दो।
तो दो संख्याओं का योग, अब लिखिए, अब पुनः प्रश्नानुसार, एक बार तो हो चुका है, या फिर सेकंड कंडीशन के अकॉर्डिंग y plus fifteen equal, कह रहा जो योग है वो उनके अंतर का दो गुना है। इसको बार बार पढ़ो, सौ बार पढ़ो क्वेश्चन, तभी समझ में आने वाला ही नहीं कि एक बार पढ़ लिया हो गया। मैथ का क्वेश्चन जितनी बार पढ़ोगे उतनी बार थोड़ा सा समझ में आएगा। बार बार पढ़िए, एक क्वेश्चन को पचास बार पढ़िए, फिर से पढ़िए। कह रहा है कि दो संख्याओं का योग, योग मतलब होता है सम यानी जोड़, ठीक है, उनके अंतर का दोगुना है, अंतर मतलब घटाना, तो योग मैंने कर लिया, उनके अंतर का दोगुना है, इनका अंतर क्या है y माइनस पंद्रह। अब बताओ दोगुना किसमें करोगे, दोगुना किसमें करोगे? कह रहा भैया जो योग है वो उनके अंतर का दोगुना है, यानी हम कहें कि रमेश जो है, ऐसा नहीं, हाँ ये भी हो सकता है, रमेश अपने बेटे की उम्र का चार गुना ज्यादा है, तो किसकी उम्र में गुणा करोगे? हम्म भैया इनको कर लो बस ऐसे ही, ठीक है। समझ में आया कुछ नहीं? बस यही तो मेन पॉइंट था, मेहनत वही थी, बाकी हो गया खत्म। शिल्पी हाँ कमेंट आ रहा है, अरसन खान, प्रदीप, आ, कुछ लोग सिर्फ बात कर रहे हैं, इनको अभी ब्लॉक करवा रहा हूं मैं, यहाँ बात नहीं होती, पढ़ाई होती है। चलो हो गया, मेहनत वाला काम खत्म, अब हल करना है। Y प्लस पंद्रह, दो वाई माइनस पंद्रह दूना तीस, इसका दो का पंद्रह में गुणा हुआ तीस, y माइनस टू वाई, ये y इधर आएगा, टू वाई इधर तो माइनस में हो जाएगा, ये माइनस तीस ऐसे लिख दोगे, और ये पंद्रह उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा क्योंकि इधर प्लस में है, ये आपस में प्लस माइनस है, घट जाएंगे तो माइनस वाई, ये जुड़ जाएगा माइनस पैंतालीस, दोनों तरफ माइनस माइनस है तो ये प्लस हो जाएंगे, y का मान आ जाएगा फोर्टी फाइव। लिख लो पहली संख्या बराबर दूसरी संख्या y बराबर पैंतालीस, ठीक है, ये हो गया खत्म। छाप लो फटाफट, लिख लीजिए।
देखिए इस क्लास में वही रुकेंगे जिनको रियल में पढ़ना है, ठीक है, जिनको रियल में जिंदगी में कुछ करना है। जो सिर्फ शादी करने के लिए नाम लिखा लिए DELED में, उनके बस का नहीं है, क्योंकि ये मजेदार है ही नहीं, ठीक है। ये नीम की दवाई जैसे है, कड़वा है, लेकिन दो दो नंबर में आएगा। अगर इतना कर दोगे तो दो नंबर मिल जाएगा परीक्षा में, और इसमें से एक आध क्वेश्चन जरूर आएगा। तो जो भैया सिर्फ ब्याह के लिए नाम लिखवाया वो जा सो, कोनो दिक्कत नहीं है। अब बहनों सो, ब्याह के बाद सो, इनका है, कोनो दिक्कत नहीं है। चलो, और जिनको कुछ करना है, टीचर उचर बनना है, आगे देश का और अपना भविष्य कुछ बदलना है, तो वो रुके रहे, वो न जाएंगे। अगला क्वेश्चन पढ़िए। कह रहा कि 48 विद्यार्थियों की एक कक्षा में, यानी एक क्लास है कोई प्रकार की, मान लो DELED 2nd semester है, जिसमें टोटल 48 कैंडिडेट हैं, उनमें लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या की 1/7 गुनी है। तो कक्षा में लड़के लड़कियों की संख्या अलग अलग ज्ञात कीजिए। आइए पहले मानेंगे क्या भाई, देखो यहाँ पर जो है लड़कियों की संख्या आपको दिख रही है जो कि कम होगी। हाँ, लड़कियों की संख्या वैसे भी हर जगह कम ही होती है, लड़कों की ज़्यादा है ना। तो लिखिए, पहले मानेंगे, लिखिए किसकी मानोगे पहले, लड़कों की कि लड़कियों की? जरा एक बार क्वेश्चन प्यार से देखना, फिर समझ में आएगा। यही जो मेन शुरू में लिखते हैं वही सब कुछ है। अगर वही नहीं आपके समझ में आया तो क्वेश्चन में कुछ नहीं उखाड़ पाओगे, कुछ भी नहीं। और अगर वही पॉइंट समझ में आ गया कि इसमें करना क्या है, लिखना क्या है, तो फिर एक ढर्रा खुल जाती रास्ता चलने की, चले जाओगे फिर गिरते पड़ते। सुनिए फिर से, कह रहा कि 48 विद्यार्थियों की एक कक्षा में लड़कियों की संख्या लड़कों की 1/7 गुनी है, यानी लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या पर डिपेंड है। दिख नहीं रहा आपको? कह रहा कि जो लड़कियों की संख्या है लड़कों की 1/7 है, तो भैया चचा पहले लड़कों की संख्या पता होगी तब लड़कियों की निकल पाएगी। यहां पर भले लड़कियों का नाम पहले आ रहा लेकिन संख्या लड़कों पे डिपेंड है, ठीक है। और जो नहीं पढ़ रही ये भी लड़कों पे ही डिपेंड हो रही, समझ रहे हो कि नहीं? सोचती हैं कि हम पढ़े चाहे ना पढ़े बतियाते रहेंगे, चार जगह चलाते रहेंगे, क्या दिक्कत, हमारे लिए देखी पढ़ ही रहा होगा, पापा सरकारी नौकरी वाला खोजबे करेंगे, जाएंगे मजदूरी करेंगे, बाद में क्या करना। तो पढ़ लो भैया, पढ़ लो। चलो देखो, माना लड़कों की संख्या।
माना लड़कों की संख्या x, तब लड़कियों की संख्या एक बटा सात एक्स ना, क्यों? क्योंकि कह नहीं रहा था वहां पर लड़कियों की संख्या वन अपान सेवन गुनी है, लड़कों की वन अपान सेवन गुनी है, किसकी संख्या? लड़कियों की। आया इतना समझ में? एक बार बताओ। हाँ, यही मेन था क्वेश्चन का, बस। कोई डाउट इसमें? कोई तकलीफ नहीं? चलो भैया हो, अरे भैया दिखाता है ना सबका। जब लड़कों की संख्या पता चल गई, लड़कियों की संख्या पता चल गई, तो करना क्या हो गया काम? हमें यही तो निकालना था, लड़कों लड़कियों की संख्या, लेकिन लपेट के नहीं निकालना था, साफ साफ निकालना था। ये लपटा हुआ एक्स वाई के रूप में, जो भी साफ साफ करेंगे कैसे, लिखिए। हाँ, टोटल 48 विद्यार्थी है ना, लिखिए प्रश्नानुसार, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन इनका सम क्या है, 48 है। अब इनको क्या करेंगे, हल करेंगे, ठीक है। एक्स की वैल्यू फाइंड करेंगे, इनका मल्टीपल करोगे तो seven x plus x upon seven equal forty eight. X का मान निकालो भैया, कितना होगा, आइए यहां हल करते हैं। दिख रहा है, इनका क्रॉस मल्टीपल करोगे तो सेवन एक्स ये हो जाएगा eight x, forty eight into seven, बयालीस। कितना आया ये? ये लड़कों की संख्या है। अब लिखो आता यक्स बराबर फोर्टी टू, लड़कियों की संख्या एक बटा सात यक्स बराबर one upon seven into forty two, सात छंग बयालीस बराबर छः, कितना? छः आएगा। यानी लड़कियों की संख्या कितना आया भैया? ओ, लड़कियों की संख्या छः, लड़कों की संख्या बयालीस। समझ में आया तो एक बार बोलो हाँ। सबके समझ में नहीं आने वाला ये, जो सिर्फ मेहनत करेंगे उन्हीं को आएगा। जो यहाँ पे जुगाड़ भी लगा रहे हैं कि और बताओ फलानी खाना वाना खा ली कि नहीं, और नंबर वंबर दोगी कि नहीं दोगी, तो उनके समझ में नहीं आने वाला है, कभी नहीं आएगा, जिंदगी में नहीं आएगा ये।
कोई कह रहा है मुझे नींद आ रही है, मैंने पहले ही बता दिया। देखो जो सिर्फ बीआई के लिए पढ़ रहे हैं DELED में, ठीक है, उनको नींद बहुत आएगी क्योंकि उनका काम ही सोना है, ज़िंदगी में और कुछ नहीं है। और जिनको रियल में टीचर बनना है DELED के बाद, उनको tet, ctet, super tet निकालना है, उनको कॉन्फिडेंस है कि हम निकाल सकते हैं, कुछ कर सकते हैं, उनको नींद नहीं आएगी। इसको देखिए, नोट कर लीजिए, इसके पीछे एक जानकारी है कि ये चैनल जो है rajkumar यादव सर मैथ्स, इस पर हम BASIC maths का एक सीरीज लेके आएंगे जिसमें सिर्फ 10 वीडियो में पूरा बेसिक खत्म होगा और ये टोटल फ्री यूट्यूब पे होगा। ये आप तभी पा सकते हैं जब आप इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करके रखेंगे। चैनल का नाम यहाँ दिख रहा है, आप देख लीजिए प्यार से। आइए अगले सवाल का जवाब दीजिए, देखिए कौन कौन कर लेगा, हाथ उठाओ। कितने लोग कर लेंगे? हम्म, चल भैया आओ, आ, दिखा दूं मोटका करके इसको, देखो मोटका करके देखो, दिख रहा है ना? कह रहा कि पिता की आयु पुत्र की आयु की 4 गुनी है और 5 वर्ष पूर्व ये 7 गुनी थी। भाई सिंपल सी बात है, बाप बड़ा होता है बेटा छोटा होता है, है ना। आजकल के टाइम में तो 35 साल का पिता होता है तो 1 साल का बेटा होता है। जब पिता के अंतिम टाइम आ जाते हैं तो बेटा की उम्र होती है 2 3 4 5 साल। क्या करोगे इसमें, कैसे करोगे, किसके समझ में आ रहा है ये पहले ही बताओ। हम्म, सभी के समझ में आ रहा है? चलिए ठीक है। देखिए इसमें कह रहा है कि पिता की जो उम्र है वो पुत्र की उम्र से वो कंपेयर कर रहा है, यानी हमें सबसे पहले पुत्र की वर्तमान आयु पता होनी चाहिए। चलिए लिखिए, लिखो भैया, लिखिए, माना पुत्र की वर्तमान आयु बराबर यक्स वर्ष। वर्तमान जरूर लिखोगे क्योंकि इसमें पूर्व और वर्तमान की बात हो रही है, ठीक।
तब पिता की वर्तमान आयु बराबर, अबे यार सब लोचा हो जा रहा है, इसको छोटा करो, दिखेगा ना, छोटा दिखेगा, ठीक है, दिखने दो उतना ही। तब पिता की वर्तमान आयु कितनी होगी? आ, उसकी चार गुनी। लिखो, आयु बराबर कितना होगा? फोर एक्स, क्योंकि कह रहा है उसकी क्या है, चार गुनी है, ठीक है, डन। लिखो, ये तो हो गया वर्तमान आज की डेट में। आगे फिर से क्वेश्चन पढ़ो, बार बार पढ़ो, दिख रहा है, पढ़ो भैया। रोहित, ये क्वेश्चन क्लास देर हो रही थी, बोल करके व्हाट्सएप पे लिखा गया था, कोई टाइप नहीं किया। आ, चलें आगे। अब लिखिए, पुत्र की वर्तमान आयु ना, वर्तमान आयु तो हो गया यार, फिर से पढ़ लो एक बार। कह रहा पांच वर्ष पूर्व ये सात गुनी थी। अब पहले पांच वर्ष पूर्व की आयु ज्ञात करिए, समझिए, लिखिए, पुत्र की पांच वर्ष पूर्व पुत्र की आयु बराबर पांच वर्ष पूर्व पुत्र की आयु। भैया जो आज यक्स वर्ष का है वो पांच साल पहले कितने वर्ष का रहा होगा बताओ? अगर आज कोई यक्स वर्ष का है तो पांच वर्ष पहले उससे पांच साल कम रहा होगा ना। मान लो कि आज कोई बीस साल का है तो पांच वर्ष पूर्व वो पंद्रह साल का रहा होगा ना, यानी जो आज की डेट में है उससे पांच कम। तो अगर आज यक्स है तो पांच वर्ष पूर्व यक्स माइनस पांच वर्ष का रहा होगा। पांच वर्ष पूर्व पिता की आयु कितनी? फोर यक्स माइनस फाइव वर्ष, ठीक है, डन। इसमें कोई तकलीफ किसी को?
नहीं ना, हो गया खत्म। यही दो शर्त थी इसमें, पहले तो वर्तमान आयु और फिर पांच वर्ष पहले। अब इसमें इनकी जो है रियल की आयु ज्ञात करनी है, ये तो माना गया, इमेजिन किया गया एक्स वाई के रूप में जो भी, ठीक है। अब लिखिए प्रश्नानुसार, चलिए प्रश्नानुसार यहां दिख रहा है, समझो भैया, फिर से एक बार पढ़ो क्वेश्चन। कह रहा है कि पिता की आयु पुत्र की आयु की चार गुनी है, पांच वर्ष पूर्व ये सात गुनी थी, तो पिता और पुत्र की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। इसमें कुछ और था क्या क्वेश्चन में? नहीं। कह रहा कि पांच वर्ष पूर्व ये सात गुनी थी, तो पांच वर्ष पहले जो पिता की उम्र है वो पुत्र के सात गुनी के बराबर थी। तो लिखिए प्रश्नानुसार यही तो बनेगा ना, ये पिता की उम्र है और ये बचवा की उम्र थी, और क्या थी ये सात गुनी थी, सात गुनी कर दिया, बस मान निकालो एक्स का, घटाओगे माइनस तीस, माइनस माइनस खत्म हो जाएगा, ठीक है, यहां ही चाहे खत्म कर लो। यक्स का मान दस, यानी जो पुत्र की आयु है वो दस वर्ष आ गई, तो पिता की आयु कौन कौन बताएगा? चलो बताओ, जल्दी बताओ, मैं हट जाता हूं सामने से, एकदम हट जाता हूं। प्रदीप कुमार, आपको ब्लॉक करने में देर नहीं लगेगी, और मैंने आपको पाँच मिनट के लिए ब्लॉक कर दिया है, अब की बार आपको परमानेंट ब्लॉक किया जाएगा। रोहित जी, आप प्रदीप का कमेंट देख रहे हो कि नहीं? चलिए, कह रहे हैं कि मैं आपके सपनों में खो गया हूं। अरे नालायक, जिन सपनों में खोना है उनमें तो खो नहीं रहे हो। हम्म, उन सपनों का क्या जो अपने ना हो पाए। सुने नहीं हो? उन सपनों में खोने वाले खोए रह जाते हैं, निकल के नहीं आते बाहर।
हो गया, लिखिए। ये क्या आ गया? पुत्र की आयु। अब लिखिए, पिता की आयु वर्तमान आयु बराबर, पिता की वर्तमान आयु कितनी थी? वर्तमान आयु फोर एक्स थी ना, तो लिखो फोर एक्स बराबर फोर इंटू टेन चालीस वर्ष। लिख लीजिए, हो गया खत्म। जल्दी लिखिए, हो गया। मैं एक बार समझा देता हूं, पहले इधर हल किया गया है, फिर इधर किया गया है। एक बार क्वेश्चन मैं फिर से पढ़ दे रहा हूं, देख लो मगर प्यार से देख लो भैया, सवालवा देख लो, हमें ना देखो, देखो। दिख रहा है ना? हम्म, दिख रहा है अभी? ठीक है। कह रहा कि पिता की आयु पुत्र की आयु की चार गुनी है, यहीं पर रुक जाओ। पिता की आयु पुत्र की आयु की चार गुनी है, पिता की आयु पुत्र की आयु की चार गुनी है, यानी पहले पुत्र की आयु पता होनी चाहिए। अगर तुमने पहले पिता की आयु मान लिया तो सब सत्यानाश हो जाएगा। क्वेश्चन शुरू से पकड़ना है, स्टार्टिंग से पकड़ना है, मानना क्या है। अगर तुमने यहां पर पुत्र की जगह पिता की आयु यक्स मान लिया तो सवाल नहीं लगेगा कभी। ये देखना है कौन किस पे डिपेंड है, और ये अभ्यास से ही होगा, बाकी ऐसे अपने नहीं होगा। और जो कह रहे हैं कमेंट में मैं तो फलानी आपके सपनों में खो गया था, उनके जिंदगी में नहीं समझ में आएगा, अगले जन्म में भी नहीं आएगा। और या फिर उनको आता होगा, अगर आता होगा तो यहाँ तो उनकी कोई जगह नहीं है, भाग जाए यहाँ से। तो सुन लो, चलो ठीक है। पिता की आयु पुत्र की आयु की चार गुनी है, तो पहले पुत्र की आयु मानेंगे, हमने माना एक्स वर्ष। अब पिता की आयु सिंपल थी, क्वेश्चन में कह रहा है चार गुनी है तो चार गुनी कर दिया चार एक्स, इतना काम खत्म। यानी यहां तक क्वेश्चन हल हो गया, अब यहां तक हो गया। अब आगे बढ़ेंगे। कह रहा पांच वर्ष पूर्व ये सात गुनी थी, पूर्व मतलब पहले, पांच वर्ष पूर्व यानी पांच वर्ष पहले ये सात गुनी थी, तो पांच वर्ष पहले सात गुनी थी, उसको करो किनारे। पहले ये तो जानो पांच वर्ष पहले पुत्र कितने वर्ष के थे और फिर पिताजी कितने वर्ष के थे। समझना भैया, समझना समझना समझना, समझो।
आइए, कह रहा कि पांच वर्ष पूर्व ये सात गुनी थी, तो पहले हम पांच वर्ष पूर्व पुत्र की आयु ज्ञात करेंगे, फिर पांच वर्ष पूर्व पिता की आयु ज्ञात करेंगे और फिर ये कंडीशन अप्लाई करेंगे जो सात गुनी वाली है। तो हमने क्या किया, पहले वर्तमान आयु माना एक्स, फिर पिता की वर्तमान आयु फोर एक्स, अब पुत्र की वर्तमान आयु एक्स माइनस फाइव वर्ष। ये एक्स माइनस फाइव कैसे हुआ, कितने लोग को समझ में आया? भैया देखो, जैसे अगर आज हम पच्चीस साल के हैं तो पांच वर्ष पहले कितने साल के रहे होंगे ये बताओ। चलो बताओ, अगर आज हम पच्चीस साल के हैं तो पांच वर्ष पहले यानी दो हज़ार अठारह में कितने साल के रहे होंगे? बीस साल के ना। कैसे आया? जो आज है उसमें से घटाया ना, वर्तमान में से घटाया ना पांच, तो वही तो किया हूं। वर्तमान आयु यक्स थी तो पांच वर्ष पूर्व का निकालना था तो उसमें से क्या किया, पांच घटा दिया। वैसे पिता वाले में हुआ है, वर्तमान आयु फोर एक्स थी तो पांच वर्ष पूर्व का निकालना था यानी पांच वर्ष पहले का, तो एक्स माइनस फाइव कर दिया। अगर बाद बोलता पांच वर्ष बाद, पांच वर्ष पश्चात, तो इसको प्लस करते। ठीक, अब आएंगे कंडीशन पर। अब कंडीशन देखा भैया, कह रहा कि पांच वर्ष पूर्व ये सात गुनी थी, प्रश्नानुसार पांच वर्ष पूर्व सात गुनी थी, तो जो पांच वर्ष पूर्व आयु है पिता और पुत्र की, उसमें पुत्र की आयु में क्या करोगे, गुणा कर दोगे सात से, बस बराबर कर दोगे। ये वही तो किया गया, इसमें सात से गुणा करके इनको हल कर लिया, यहां से तुम्हें एक्स का मान मिल गया, बस खत्म। समझ में आया? कोई दिक्कत नहीं? देखो सबको समझ में नहीं आएगा, जो दिल और जान दोनों लगा के समझेंगे उन्हीं को आएगा भैया। ये कहाँ गया यार वो क्वेश्चन हो, इसको नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बढ़े, जल्दी करिए, आपके काम का है। अगला सवाल आपके सामने, आपका इंतजार करता हुआ, आइए।
क्या कह रहा है? कह रहा है कि एक लड़के की आयु अपने पिता की आयु के आयु की एक तिहाई है। आयु मीन्स उम्र, एज। हम्म, बारह वर्ष पश्चात, यानी बाद की बात कर रहा है आने वाले टाइम की, उस लड़के की आयु पिता की आयु की आधी होगी। आधी मतलब एक बटा दो। तो लड़के और उसके पिता की वर्तमान उम्र क्या है? कितने लोग कर लोगे? हम्म, डॉन नंबर वन कमेंट आ रहा है, प्लेलिस्ट में क्लास अभी चली नहीं इसलिए नहीं है, अभी चलने लगेगी, जितनी चलेगी जुड़ जाएगी। एप्लीकेशन में है, अगर आप जल्दी में हैं तो ज्वाइन करें। चलें क्वेश्चन पे आगे बढ़े। चल भैया, पहले मुझे ये बताओ, इसमें पिता की उम्र पहले मानेंगे या पुत्र की? चलो बताओ, ये पिता हैं, पिताऊ हैं ये या पुत्रऊ हैं? अगर पिता की पहले मानेंगे तो तुम बी लिख के कमेंट करोगे मेरे भाई, मेरे यार। अगर पुत्र की पहले मानेंगे तो ए। चलो कमेंट करो, देखें तो कितना समझ गए। अगर ये आप समझ गए कि पिता की उम्र पहले मानेंगे या पुत्र की, तो मान लो कि आप 25% क्वेश्चन हल कर लिए, यानी आप हार के भी जीत गए। अरे रुक जा रे दादा, राजेश का आंसर आ चुका है। बहुत अच्छा राजेश जी, आप DELED के कैंडिडेट नहीं है फिर तो ये क्लास आपके लिए होगा भी नहीं। रागिनी ने कहा पहले पिता की मानेंगे। डॉन नंबर वन गलत है आपका। चल भैया, कह रहा कि लड़के की जो आयु है वो अपने पिता की आयु की एक तिहाई है। लड़के की आयु पिता की आयु पर डिपेंड है इसमें, तो पहले पिता की आयु मानोगे चाचा। लिखो, माना पिता की उम्र बराबर यक्स वर्ष। क्या लिखोगे? पिता की उम्र बराबर एक्स वर्ष। अब नीचे लिखो, पिता की उम्र बराबर यक्स वर्ष। इसको वर्तमान लिख लो तो ज्यादा अच्छा रहेगा यार। हम्म, पिता की वर्तमान उम्र बराबर, आ, मैं बहुत बड़ा बड़ा लिख रहा हूं क्या? पिता की वर्तमान उम्र बराबर एक्स वर्ष। लिखो पुत्र की वर्तमान उम्र। कह रहा है कि एक तिहाई है तो एक बटा तीन एक्स ना, यानी पुत्र की या फिर लड़के की कुछ भी लिख लो जो भी आपको अच्छा लगे। आगे क्या कह रहा है कि बारह वर्ष पश्चात, अब बारह वर्ष बाद की बात करेंगे, लिखो बारह वर्ष बाद, बाद को ही पश्चात बोलते हैं। अच्छा एक बात बताओ, मान लो कि अगर आज की डेट में हम बीस साल के हैं, आज की डेट में बीस साल के हैं, मान लो आप ही हो, चलो बीस साल के इसमें कोई ना कोई तो होगा ही, तो बारह वर्ष बाद आप कितने साल के होंगे?
मेरी आवाज आ गई? यस। और रोहित जी देखिए, अगर आवाज की प्रॉब्लम हो ऐसा कुछ तो आप कॉल किया करिए, ठीक है। आप भी बच्चों जैसे उसी कमेंट करते हैं, तो कमेंट करते हैं तो कमेंट नहीं देख पाते ना, आप फोन किया करिए। हाँ, तो कहाँ तक सीखे थे आप, कहाँ तक सुना था आपने? चलिए फिर से बता देता हूँ। देखिए पहले मैंने क्या किया, लड़के की सॉरी पिता की वर्तमान उम्र मान लिया यक्स, फिर पुत्र की वर्तमान उम्र उसकी एक बटा तीन यानी एक तिहाई बोल रहा था, कर दिया। अब बोल रहा है कि बारह वर्ष बाद, भाई जो आज यक्स साल का है बारह वर्ष बाद यक्स प्लस ट्वेल्व वर्ष का हो जाएगा, तो बारह वर्ष बाद पिता की उम्र एक्स प्लस बारह, और बारह वर्ष बाद पुत्र की उम्र कितना, बारह वर्ष बाद पुत्र की उम्र कितनी होगी, जो आज है उसमें बारह जोड़ दो, तो भैया one upon three x plus twelve. ठीक है, माइक्रोफोन की बैटरी डिस्चार्ज हो गई, मैंने ये लगा लिया है कान में, इससे आवाज आ रही होगी, थोड़ा सा मेहनत ज्यादा इसमें लगती है इसलिए इसको नहीं लगाते हैं। आइए अब जो कंडीशन दिया है उसके अकॉर्डिंग कर लेंगे। बारह वर्ष बाद उस लड़के की आयु पिता की आयु की आधी होगी, इसको कर लीजिए बस। दिए गए प्रतिबंध के अनुसार।
बारह वर्ष बाद उस लड़के की जो आयु है वो पिता की आयु की आधी होगी। यानी इसको ऐसे भी कह सकते हो कि बारह वर्ष बाद पिता की आयु दोगुनी होगी। बोलो बात वही हुई कि नहीं? भाई बारह वर्ष बाद जो लड़के की आयु है पिता की आधी होगी। ऐसे भी तो कह सकते हो कि बारह वर्ष बाद पिता की आयु लड़के की दोगुनी होगी, है ना? तो चलो एक तरफ लिखते हैं, ये पिता की उम्र है, ये लड़के की उम्र है। तो बारह वर्ष बाद क्या होगा, पिता की उम्र जो है इसके दोगुने के बराबर होगी, तो इसको दो से गुणा, बस हल कर लीजिए। इनको हल कर लोगे ना भैया? हम्म? इनको दो से अंदर में गुणा कर लो तो हो जाएगा दो एक्स बटा तीन धन ये चौबीस, टू एक्स प्लस चौबीस तिया बहत्तर, तीन क्रॉस मल्टीपल करो, तीन एक्स प्लस बारह तिहाई छत्तीस, इसका वन का इसमें गुणा, तो तीन एक्स और ये दो एक्स इधर आएगा, हो जाएगा पांच एक्स बराबर बहत्तर माइनस छत्तीस, छत्तीस दूना बहत्तर होता है ना, कहीं कुछ फंस रहा है क्या यार? एक मिनट, कहीं कुछ गड़बड़ा गया मुझे लग रहा है। एक्स धन बारह तो था वो, एक मिनट भैया, एक मिनट रुको ना, ये गड़बड़ाएगा। देखो देखो इनका दो का गुणा तो आप कर लिए, लेकिन यहाँ पर जो तीन है वो सिर्फ इसके साथ में, सबके साथ में, पूरे के साथ में है नहीं। तो इसको क्या करोगे आप, इनको जोड़ोगे तो two x plus three seventy two तो हो जाएगा। एक मिनट, एक मिनट भाई, इनको आपस में इतना अलगे कहीं हल कर लो, कितना आएगा बताओ, इनको हल करके बताओ कितना आएगा। चौबीस तीन बहत्तर होता है। हम्म देखो इनको हल करते हैं तो ये टू एक्स प्लस ये हो जाएगा बहत्तर, ये तीन, यही तो होगा कुछ और। हम्म तीन का इधर गुणा होगा तो ये तीन एक्स धन ये बारह तिहाई छत्तीस।
इधर से वन का गुणा होगा तो टू एक्स धन बहत्तर, सही तो है यार, फिर गड़बड़ क्या है? ये इधर आएगा जुड़ जाएगा तीन एक्स में दो एक्स, जुड़ेगा कहाँ है, घटेगा, जुड़ेगा कहाँ से भैया? माइनस है ना, उधर से आएगा इधर माइनस हो जाएगा। ये बहत्तर माइनस छत्तीस, एक्स बराबर छत्तीस, यानी किसकी उम्र छत्तीस आई? हम्म, किसकी छत्तीस आई? आवाज सही है ना? एक बार बोल दो सभी। हाँ भाई सही है। यक्स मैंने माना था पिता की वर्तमान उम्र, तो पिता की वर्तमान उम्र छत्तीस आ गई। अब लिखो पुत्र की वर्तमान उम्र बराबर, अब पुत्र की वर्तमान उम्र बराबर लिखिए वन अपान थ्री यक्स बराबर वन अपान थ्री यक्स की जगह पे छत्तीस, बारह तिहाई छत्तीस, यानी बारह वर्ष। यानी पिता की उम्र छत्तीस वर्ष है और बेटे की उम्र कितना है? बारह वर्ष है। ठीक है, सभी को समझ में आ गया? छाप लो फटाफट, कोई डाउट है तो बताओ। देखिए सवाल हर कोई नहीं देखता है, क्योंकि जो पढ़ने वाले हैं सिर्फ वही समझ पाएंगे, सबके समझ में आएगा नहीं। चलिए अगला, आप सभी फ्री क्लास की नोटिफिकेशन और पीडीएफ के लिए हमें टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन करें। मैं रोज रोज बोलता हूँ, अगर आप टेलीग्राम पे नहीं ज्वाइन करते हो फिर आपको क्लास मिलती है कि नहीं मिलती है ये हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है, आप पढ़ो या ना पढ़ो, क्योंकि मैं सारी क्लास का अपडेट टेलीग्राम पे ही देता हूँ। टेलीग्राम नहीं है इसको पहचान लो खोपड़ी, जा करके गूगल प्ले स्टोर पे टेलीग्राम सर्च करिए लिख करके और एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ज्वाइन कर लीजिए। ये होमवर्क है, इसको घर से करना। देखो ये होमवर्क है, अब मैं नहीं करवाऊंगा क्योंकि लोगों को इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, इसको घर से करना, ठीक है। ये होमवर्क है।